कहानी की शुरुआत हैलोवीन पार्टी से शुरू होती है। हर साल की तरह इस साल भी लोग इसे धूमधाम से मनाकर सो जाते हैं। हैलोवीन पार्टी के अगले दिन सुबह चार बजे हैरी नाम का लड़का बाथरूम करने के लिए बाथरूम में आता है। हैरी ने भी हैलोवीन पार्टी में काफी दारू पी थी और वो अभी भी थोड़ा बहुत नशे में था। नशे में होने के कारण वो कुछ कांच की बोतलें भी तोड़ देता है जो किसी ने टॉयलेट सीट पर रखी हुई थी। इसके बाद वो बाथरूम कर जैसे ही जाने लगता है तो उसके पैर में कांच की बोतल का टुकड़ा लगता है। इस छोटे से टुकड़े ने हैरी का पैर काफी जख्मी कर दिया था, जिस कारण वो चिल्लाकर अपने दोस्तों से मदद मांगता है। हैरी इस समय रीना के घर में था और रीना अपने लवर रोबियो के साथ संबंध बना रही थी। हैलोवीन पार्टी में इन दोनों ने भी बहुत दारू पी थी और ये दोनों भी अभी तक नशे में थे। दोनों को संबंध बनाते देखकर हैरी खुद ही अपने पैर से कांच निकालता है और फिर उस पर पट्टी बांध लेता है। संबंध बनाने के बाद रीना नहाने चली जाती है, जबकि रोबियो हैरी के पास आकर उसका हालचाल पूछता है। हैरी उसे अपनी चोट के बारे में बताने लगता है और इसी बीच उसकी नजर छत पर जाती है। छत पर लगे कांच पर लीजा की लाश नजर आ रही थी। हैरी के कहने पर रोबियो भी ऊपर देखता है और वो भी लीजा की लाश देखकर हैरान होता है। वो जल्दी जल्दी एक सीढ़ी उठाकर ऊपर जाने का फैसला करता है, लेकिन नशे में होने के कारण उसे सीढ़ी कांच से टकराती है और लाश धड़ाम से नीचे गिरती है। कांच टूटने की आवाज सुनकर रीना भी वहाँ पहुँच गई थी और वो भी लीजा की लाश देखकर हैरान थी। दरअसल दोनों लड़कियाँ इस किराए के घर में साथ साथ रहती थीं। हैलोवीन पार्टी में लीजा भी इन तीनों के साथ थी, लेकिन तीनों को कुछ भी याद नहीं आ रहा था कि लीजा की मौत कैसे हुई और उसकी लाश छत पर कैसे पहुंची। इसी दौरान हैरी को एक फोन आता है। वो पहले फोन काटने की कोशिश करता है, लेकिन फिर दूसरी तरफ वाले की बात सुनकर वो उसे कुछ देर इंतजार करने को कहता है। थोड़ी ही देर बाद हैरी और रोबियो कपड़े पहनकर बाहर आ चुके थे। हैरी नशा बेचने का काम करता था और रोबियो से उसकी मुलाकात पिछले महीने ही हुई थी। रोबियो और रीना भी नशा करते थे और इसी वजह से उनकी दोस्ती हैरी से हुई थी। जल्द ही हैरी लियो नाम के लड़के के पास पहुंच जाता है। लियो ने ही उसे फोन किया था क्योंकि उसे नशे की जरूरत थी और वो हैरी का पुराना ग्राहक था। हैरी उसे नशा देकर उससे पैसे मांगता है, लेकिन लियो के पास पैसे नहीं थे। वो हैरी को उधार करने के लिए कहता है। लियो की बात सुनकर हैरी को बहुत गुस्सा आ गया था। वो गुस्से में आकर लियो को बहुत मारता है और जाते जाते उसे अपना पुराना उधार भी क्लियर करने को कहता है। लियो को पीटने के बाद दोनों फिर से घर आ जाते हैं। उनके जाने के बाद रीना ने पूरे घर की सफाई कर दी थी और लीजा की लाश को भी छुपा कर रख दिया था। रीना का काम देखकर दोनों लड़के हैरान थे। थोड़ी देर बाद तीनों दोस्त लीजा का फोन ढूंढने लग जाते हैं। तीनों को लगता है कि शायद फोन से पता लग जाए कि लीजा को किसने मारा है। फोन ढूंढते ढूंढते उनके हाथ लीजा का लैपटॉप लगता है और वो लैपटॉप में पड़ी वीडियोस देखने लग जाते हैं।
रीना और लीजा एक ही कॉलेज में पढ़ती थी और दोनों की क्लास भी एक ही थी। लीजा पूरा दिन अपने फोन से ब्लॉग बनाती रहती थी क्योंकि कॉलेज के बाद वो मूवी डायरेक्टर बनना चाहती थी। वीडियो देखते देखते तीनों दोस्त अपने कपड़े भी बदल रहे थे। इसी बीच वीडियो में एक बार नजर आता है। ये बार हेमैन नाम के आदमी का था और दोनों लड़कियां उसी के घर में किराए पर रहती थी। यानी तीनों दोस्त इस समय हेमैन के घर में थे। लीजा अक्सर ही हेमैन के पास आकर उसकी वीडियोस बनाती थी। हेमैन के बार में सीन नाम का लड़का भी काम करता था और उसे लीजा बहुत अच्छी लगती थी। वीडियो देखते देखते रीना का मन बहुत खराब हो जाता है, जबकि हैरी फिर से लीजा का फोन ढूंढने लगा था, लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिलता। लीजा को याद करते करते रीना लगातार रो रही थी और इसी बीच उसके फोन पर एक कॉल आती है। फोन पर लीजा का नंबर शो हो रहा था, जिसे देखकर रीना बहुत हैरान हो गई थी। वो जल्दी जल्दी खुद को संभाल कर फोन उठाती है तो दूसरी तरफ से उसकी क्लासमेट ईवा की आवाज आती है। ईवा रीना को बताती है कि कल रात लीजा अपना फोन मेरे पास ही भूल गई थी। तो रीना उससे कहती है कि लीजा की तबीयत खराब है, तुम उसका फोन मुझे दे दो। रीना की बात सुनकर ईवा कहने लगी कि मैं अभी बाहर हूँ, तुम रात को मेरे पास आकर लीजा का फोन ले जाओ। साथ ही साथ ईवा मजाक मजाक में झूठ बोलती है कि मैंने लीजा के फोन की सारी वीडियोस देख ली हैं और मुझे तुम लोगों के सारे राज पता चल गए हैं। ईवा की बात सुनकर तीनों दोस्त डर गए थे। तीनों को लगने लगा कि जरूर उनसे नशे में कोई गलती हुई होगी और शायद उसी गलती से लीजा की जान चली गई। रीना फैसला करती है कि हमें ईवा से फोन लेकर उसे मारना होगा, वरना वो हमें ब्लैकमेल कर सकती है। ईवा के मजाक को रीना ने सीरियस ले लिया था, जिस कारण ईवा की जान खतरे में पड़ चुकी थी। रात होते ही तीनों दोस्त ईवा के बताए पते पर पहुंच जाते हैं। रीना लड़कों को बाहर ही रुकने को कहती है ताकि उन्हें देखकर ईवा को उस पर शक न हो। ईवा इस समय एक पुरानी बिल्डिंग में थी, जहां आज रात भी कई लोग हैलोवीन पार्टी मना रहे थे। जल्द ही रीना ईवा के पास पहुंचकर उससे लीजा का फोन ले लेती है। इसके साथ ही वो ईवा से झूठ बोलती है कि आते वक्त मुझे कुछ लड़कों ने परेशान किया था, ताकि ईवा उसे छोड़ने बाहर आ सके। रीना की बात सुनकर ईवा उसे बाहर तक छोड़ने चली जाती है। बाहर दोनों लड़के ईवा का इंतजार कर रहे थे ताकि मौका देखकर वो उसे मार सके। उधर दोनों लड़कियां बाहर तो आ गई थी, लेकिन तभी ईवा का लवर वहाँ पहुँच जाता है और ईवा को जबरदस्ती अपने साथ ले जाता है। रीना की पूरी योजना फेल हो चुकी थी। वो उदास होकर लड़कों की ओर बढ़ने लगी थी और रास्ते में एक भिखारन बुढ़िया उसे रोककर पैसे मांगने लगती है। रीना उसे जाने को कहती है, लेकिन वो तो उसके पीछे ही पड़ जाती है। दूर खड़े लड़कों को लगा कि रीना के साथ ईवा ही है। वो जल्दी जल्दी पीछे से आकर बुढ़िया को पकड़ते हैं और फिर अगले ही पल उसे सामने वाली खाली इमारत में फेंक देते हैं। नीचे गिरते ही बुढ़िया मर जाती है क्योंकि वो काफी ऊंचाई से गिरी थी। रीना अपने दोस्तों को सब बताकर कहती है कि तुम लोगों ने जल्दबाजी में किसी और को ही रगड़ दिया। रीना की बात सुनकर लड़कों को अपनी गलती का एहसास हो गया था। तीनों दोस्त अब फैसला करते हैं कि हमें लीजा की लाश ठिकाने लगानी होगी क्योंकि लाश में से जल्द ही बदबू आने लगेगी और ये चीज तीनों के लिए खतरनाक है। थोड़ी देर बाद तीनों दोस्त घर वापस आ चुके थे। वो जल्दी जल्दी लीजा की लाश को एक कब्र में छुपाकर उसे कचरे के पास रख देते हैं ताकि कचरे वाले लाश ले जाएं। जल्द ही कचरे वाली गाड़ी आती है, मगर आज कचरा उठाने वाले भी जल्दी में थे।
वो छोटा कचरा तो उठाकर ले जाते हैं, लेकिन भारी कचरा यानी लीजा की लाश को वहीं छोड़ जाते हैं। तीनों की योजना फिर फेल हो गई थी। रात को तीनों फिर से लैपटॉप में वीडियोस देखने लगते हैं। लीजा इन तीनों के साथ हैलोवीन पार्टी में थी। हैरी ने एक मास्क वाली ड्रेस पहन रखी थी, जिस कारण उसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था। लीजा पार्टी में थोड़ी देर रुककर घर वापस आ जाती है और उसके दोस्त भी पार्टी छोड़कर उसके पास ही आ जाते हैं। तीनों नशे में थे और वो लीजा के साथ ही मस्ती करना चाहते थे। ये तीनों पहले लीजा को जबरदस्ती दारू पिलाते हैं और फिर रीना के कहने पर हैरी लीजा की इज्जत लूटने लग जाता है। लीजा बार बार रीना से मदद मांगती है और रीना के कहने पर रोबियो एक चाकू लाकर लीजा को दे देता है। रीना लीजा के हाथों हैरी को मरवाना चाहती थी, लेकिन गलती से लीजा का ही कत्ल हो जाता है। वीडियो में ये नहीं दिख रहा था कि लीजा का कत्ल किसने किया, लेकिन वीडियो देखकर तीनों दोस्त डर गए थे। थोड़ी देर बाद हैरी के हाथ वही चाकू लग जाता है जिससे लीजा का कत्ल हुआ था। हैरी का शक रीना पर जाता है क्योंकि चाकू बेड के नीचे से मिला था और रीना ने घर की सफाई की थी, मगर रीना उसकी बात से सहमत नहीं थी और वो गुस्सा होकर अपने कमरे में चली जाती है। रीना के जाने के बाद हैरी रोबियो को समझाने लगता है कि तुम्हें ये चाकू ठिकाने लगाना होगा क्योंकि ये पुलिस के हाथ नहीं लगना चाहिए। उसकी बात मानकर रोबियो चाकू लेकर वहाँ से चला जाता है और रीना कपड़े बदलकर बाहर आ जाती है। अब हैरी एक कमरे में बैठा टीवी देख रहा था और रीना उसके सामने आकर अपने कपड़े उतारने लगती है। दरअसल रीना और रोबियो नशे के आदी थे और वो हैरी से उधार लेकर नशा करते थे। धीरे धीरे उनका उधार काफी बढ़ गया था। आखिर में दोनों फैसला करते हैं कि वो लीजा के हाथों हैरी को मरवाएंगे और फिर लीजा को ब्लैकमेल कर उससे पैसे मांगेंगे, मगर रीना गलती से लीजा को मार देती है और सारी योजना फेल हो जाती है। अब वो हैरी पर काबू पाकर उसे धोखे से मारना चाहती थी। जल्द ही वो पुरानी ड्रेस उतार कर नई पहन लेती है और हैरी को अपने पास बुलाती है। उसका बदन देखकर हैरी के भी रोंगटे खड़े हो गए थे, जिसके बाद दोनों के बीच संबंध बन जाते हैं। थोड़ी देर बाद रोबियो का इंतजार करते करते हैरी बाहर आ गया था। जल्द ही रोबियो वहाँ आकर उससे कहता है कि काम हो गया। इसी बीच घर का सामान बाहर गिरने लगता है। सामान बाहर फेंकने वाली रीना थी। दोनों लड़के जैसे ही घर में घुसते हैं तो रीना उनसे कहती है, हमें घर में तोड़फोड़ करनी होगी ताकि पुलिस को लगे कि घर में लुटेरे आए थे और वही लीजा को मारकर चले गए। दोनों लड़कों को रीना की योजना अच्छी लगती है, जिसके बाद वो भी घर में तोड़फोड़ करने लग जाते हैं। इसी बीच हैरी फ्रिज खोलकर उसे भी खाली करने लगता है, लेकिन तभी रोबियो पीछे से आकर उसकी छाती पर चाकू मारता है। रोबियो की हरकत से रीना भी हैरान थी। हैरी जल्दी जल्दी चाकू निकालकर रोबियो को भी मार देता है। रीना दौड़कर रोबियो के पास आती है, लेकिन उसकी आंखों के सामने पहले रोबियो दम तोड़ता है और फिर हैरी भी मर जाता है। रोबियो हालातों से परेशान हो गया था और वो हैरी को मारकर रीना के साथ भागना चाहता था। रीना की कोई भी योजना सफल नहीं हुई थी और अपनी योजनाओं के कारण वो बिल्कुल अकेली रह गई थी। उसने और रोबियो ने ही लीजा की लाश छत पर रखी थी ताकि वो हैरी को डराकर उसे ब्लैकमेल कर सकें। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।